आइए दोस्तों, आज मैं आपको pencil Pant की कटिंग बताऊंगा जो कि आपकी बिल्कुल फिटिंग में होती है। तो उसको किस तरीके से कटिंग करेंगे वो मैं आपको बताऊंगा आज। तो इसको सीखने के लिए वीडियो को आप एंड तक देखें। अब ये देखिए, सबसे पहले क्या है, देखिए ये सेफ फट्टी जो है, ये सेफ फट्टी ज़रूरी होती है जो कि आपकी pant फिटिंग में होती है, क्योंकि इसमें देखिए ये गुलाई जो है बहुत ज़्यादा होती है। और जो नॉर्मल pant होती है जिसमें कि आपको फिटिंग नहीं चाहिए तो उसके लिए ये वाली सेफ फट्टी चाहिए होती है। अब इन दोनों में फ़र्क देखिए कितना है। अब देखिए इसके ऊपर यहाँ से रखेंगे तो ये यहाँ तक ये बराबर आएगी, और उसके बाद में ये चीज़ आपकी देखिए तकरीबन डेढ़ इंच ये एक्स्ट्रा हो जाती है, यहाँ से इस जगह से ये डेढ़ इंच एक्स्ट्रा हो जाती है। तो इसको देखिए जो बिल्कुल फिटिंग वाली pencil Pant होती है उसको काटने के लिए इस वाली फट्टी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि अगर ये नहीं होगी ना तो सही ढंग से फिटिंग नहीं आएगी। तो इसको किस तरीके से काटेंगे तो वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो देखिए ये हमने कपड़ा लिया है, इस पर हमने पहले ही प्रेस लगा ली अच्छी तरीके से। तो इसको देखिए ऐसे करके ये कपड़ा जो है हमारा, इसको हम इसको डबल करके देखिए हमने ये रखा है। जो खुला वाला हिस्सा है ये वाला कन्नी वाला, देखिए इसकी, क्योंकि इसके अंदर क्या है ना, इसके अंदर ये वाली लाइन है, तो ये लाइन हमें स्ट्रेट चाहिए, ना कि ऐसी आड़ी चाहिए, क्योंकि अगर आड़ी ऐसे करके बनाएंगे हम तो ये किनारा हमारा इस साइड में आ जाएगा। तो इस तरीके से हमने ये रखी है क्योंकि ये लाइन आ रही है। अब ये देखिए इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और ये जो कपड़ा एक्स्ट्रा निकल रहा है इस कपड़े को हम पहले इस तरीके से काट देंगे। देखिए ये देखिए इसको इस तरीके से ऐसे कटिंग कर लेंगे, क्योंकि देखिए जो एक्स्ट्रा कपड़ा आ रहा है उसको काट लें, क्योंकि देखिए ये बहुत कम कपड़ों में होता है कि इसकी लाइनिंग जो है हमें स्ट्रेट चाहिए सीधी, तो इस तरीके से रखना पड़ेगा, नहीं तो आपको इस तरीके से ऐसे करके रख लेंगे, उसमें एकदम बिल्कुल एकदम ठीक आ जाएगा। तो ये कपड़ा आपको चाहिए दो मीटर के करीब। तो इस तरीके से देखिए सबसे पहले हम इस कपड़े को देखिए ऐसे करके बिछाएंगे, और बिछाने के बाद में देखिए हमारे पास में जो ये देखिए सीधा वाला फुट्टा जो है ये वाला और ये सेफ फट्टी, ये दोनों ही काम में आएंगी। तो इन दोनों को देखिए इस तरीके से रखेंगे ऐसे करके, ये देखिए इस तरीके से। इसकी लंबाई जो है वो छत्तीस इंच है और इसकी कमर मैं यहीं पर ही नाप सारा लिख दे रहा हूँ। इसकी लंबाई जो है वो छत्तीस इंच है, कमर इसकी तीस इंच है और इसकी हिप भी छत्तीस इंच है और इसकी मोरी जो है वो साढ़े ग्यारह इंच है। ये देखिए इस तरीके से, क्योंकि ये ज़्यादातर ये चार नाप ही आते हैं। अगर आपको लेना ही है तो घुटने का भी आप नाप ले सकते हैं, मैंने ये चार ही नाप लिए हैं। तो देखिए इस तरीके से, क्योंकि ये बिल्कुल जैसी हमारी pant होती है फिटिंग में उस तरीके से ये बिल्कुल आती है। तो देखिए आप इसको देखिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, ये जो सीधा वाला स्केल है इससे देखिए हम ये वाला निशान लगा लेंगे ऐसे करके।
ये देखिए ऐसे करके ये सीधा निशान लगा लिया। ये जो कन्नी आ रही है इसको हम काट देंगे। अब हमारी लंबाई है छत्तीस इंच, तो देखिए छत्तीस इंच लंबाई है, तो इस तरीके से हम इसमें बेल्ट लगाएंगे ऊपर। तो इसकी लंबाई हम यहाँ से कर देंगे आधा इंच कम, तो साढ़े पैंतीस इंच पे निशान लगाएंगे, क्योंकि सवा इंच चौड़ी हम बेल्ट लगाएंगे। तो ये आपकी बनने के बाद में दो सूट एक्स्ट्रा हो जाएगी। तो देखिए इस तरीके से ये निशान लगाने के बाद में अब इसकी छत्तीस इंच हिप है, तो छत्तीस इंच हिप होने के कारण इसका जो आसन का निशान लेंगे आप वो इसको चार भाग में करेंगे, तो नौ चौक छत्तीस होता है। तो देखिए इस तरीके से ये निशान लगाएंगे नौ इंच का, ये चौथा हिस्सा हो गया। और इसमें pant के अंदर अगर आपको देखिए आसन जो है अगर आपको बिल्कुल फिटिंग में चाहिए तो आप इसको साढ़े नौ पे मतलब आधा इंच की लूजिंग डाल के भी काट सकते हैं, क्योंकि देखिए ये लेडीज़ pant होती हैं और इसमें कपड़ा थोड़ा सा ये हल्का होता है, तो इसलिए हम लोग इसका आसन जो है थोड़ा सा ना बड़ा रखते हैं ताकि आसन पे से ये जगह जो है खिसके नहीं। तो देखिए हम इसके अंदर एक इंच एक्स्ट्रा यहाँ से लेंगे, तो नौ चौक छत्तीस और एक दस इंच का ही हम निशान लगाएंगे, तो दस चौक चालीस इंच ये हो जाएगा, क्योंकि डेढ़ इंच कम से कम लगाना चाहिए, हम इसमें एक इंच एक्स्ट्रा ले रहे हैं। तो देखिए इस निशान को इस तरीके से जो दस इंच का लगाया है हमने इसको सीधा कर लेंगे, और इधर जो है मोरी का निशान इसको भी देखिए ऐसे करके सीधा कर लेंगे। नीचा जितना हमने फोल्ड करना है मैं इसको तीन इंच फोल्डिंग में दे रहा हूँ इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से। और हाँ, मैं एक चीज़ आपको और बताना भूल गया था, क्योंकि इसके अंदर देखिए थाई लिखी हुई है इसमें, ये आपकी है छब्बीस इंच। तो थाई का मसला ये है कि देखिए थाई से और जो बिल्कुल एक फिटिंग में पैंटें होती हैं इसमें किस तरीके से आपको देखिए ये काटनी है वो मैं आपको आज बताऊंगा। देखिए हम यहाँ से इसको ऐसे करके निशान लगा देंगे, ये मार्जिन हम यहाँ से काट देंगे जो निशान लगाया है। अब ये देखिए सबसे पहले हमें यहाँ पे निशान जो लगाना है, क्योंकि देखिए सबसे पहले हमें ये फ्रंट का पूरा खाका जो है इसको बना लेना है। तो देखिए छत्तीस इंच हिप है इस तरीके से, तो छत्तीस इंच ये हिप का ये निशान लगाएंगे आप इस तरीके से। इसके अंदर दो इंच की आप या डेढ़ इंच की ये लूजिंग दे देंगे, वैसे डेढ़ इंच की लूजिंग दें यहाँ पे। डेढ़ इंच की लूजिंग देने के बाद में आपको जो ये गुलाई वाला हिस्सा होता है इसको इस तरीके से देखिए डेढ़ या पौने दो इंच इसका भी इस तरीके से निशान लगा लेंगे। अब ये देखिए ये टोटल कितना हो गया, इस तरीके से अगर दो इंच लगाते हैं तो ये निशान लगाने के बाद में ये आपका आ रहा है पौने तेरह इंच। तो जो छब्बीस इंच आपकी थाई है तो उसमें ये आ रही है साढ़े पच्चीस इंच। तो जो हमारी बैक काटेंगे हम उसमें बढ़ा लेंगे इसको। अब ये देखिए इस तरीके से ये आ गया। अब ये वाला जो निशान है देखिए ये पौने तेरह इंच है, तो पौने तेरह इंच का हमें यहाँ पे बीच सेंटर में एक निशान लगाना है, जो कि हमारा ये आप क्रीज का निशान होता है। तो इसमें देखिए साढ़े छः इंच में एक सूत कम इस तरीके से ये वाला निशान लगाएंगे। अब इसी निशान को पूरा हम नीचे जो ये मोरी है यहाँ पे देखिए, अब मोरी के लिए देखिए सबसे पहली चीज़ क्या होती है मोरी में, मोरी में करने के लिए एक चीज़ का ध्यान रखें कि ऐसा नहीं है कि आपने इस तरीके से निशान लगा दिया कि देखिए बारह इंच ग्यारह इंच मोरी है तो यहाँ पे आधा इंच का मार्जिन लेके इस तरीके से आपने इसको ऐसे करके काट दिया। अगर आप इसको इस तरीके से कटिंग कर देंगे तो आपकी pant बिल्कुल भी नहीं बैठेगी। तो देखिए सबसे पहले करना क्या है आपको, जो आपकी क्रीच एकदम स्ट्रेट आए और सीधी आए, और जो आपका ये वाला हिस्सा जो होता है ये कई बार खिंच जाता है, ये इसका भी कारण यही होता है, वो भी मैं एक आध दिन आपको अच्छी तरीके से समझाऊंगा, उसकी भी कोशिश करूंगा एक आध वीडियो बना दूं। तो देखिए जैसे कि हमारा ये पौने तेरह इंच ये आ गया, तो पौने तेरह इंच ही हम देखिए पौने तेरह और ये वाला मार्जिन भी है ठीक, तो ये पूरा टोटल तेरह इंच है। तो तेरह इंच का हम इस तरीके से देखिए ये निशान लगाएंगे यहाँ पे। अब इसका देखिए आधा कर लेंगे, तेरह का आधा हो जाता है साढ़े छः इंच। अब ये साढ़े छः इंच हो गया। अब इसमें हमें साढ़े ग्यारह इंच मोरी रखनी है, तो साढ़े ग्यारह इंच मोरी का तीन इंच में एक सूत कम इधर लगाएंगे और पौने छः इंच टोटल ये निशान लगा देंगे। तो ये इस तरीके से अगर आप निशान लगाएंगे तो देखिए इधर से भी ये कम होगा इतना ही और इधर से भी, तो आपकी pant इस जगह से देखिए एक तो उठेगी नहीं, आपकी क्रीच ये वाली एकदम बिल्कुल अच्छी तरीके से बैठेगी। क्योंकि यही कारण होते हैं कई बार इस चीज़ के उठने के कि हम लोग यहाँ से जैसे सीधा यहाँ से लिया और काट दिया इसको, तो ये pant जो है आपकी इस जगह से आसन की जगह से अंदर जब बैठते उठते हैं तो वो अंदर आसन उसका चला जाता है। अब ये देखिए जो सेफ फट्टी है ये वाली, इसका यूज करना है। इसका यूज किस तरीके से करना है देखिए, क्योंकि ये बिल्कुल घुटने से लेके मोरी तक बिल्कुल एकदम फिटिंग में है ये pant, क्योंकि इसमें बिल्कुल इसीलिए इसको pencil Pant बोला गया है। अब ये देखिए इसको देखिए इस तरीके से हम निशान लगाएंगे, ये वाला निशान जो है यहाँ से लेंगे, ये देखिए इसको इस तरीके से ये निशान लगाएंगे। देखिए अब ये निशान लगाने के बाद में देखिए इसकी शेप कितनी आ गई। अब जो ये वाला हिस्सा है इस हिस्से से इस हिस्से को देखिए किस तरीके से मिलाएंगे। जैसे कि आपका ये वाला निशान आ गया आसन का, यहाँ से तकरीबन आप तीन इंच नीचे लेके इसको देखिए इस तरीके से यहाँ से लेंगे, जो तीन इंच हमने नीचे लिया है इसको इस तरीके से देखिए ये निशान लगाएंगे तीन इंच नीचे। तीन इंच लेने का मतलब क्या है देखिए, जैसे कि अगर हम इसको इस जगह से ही लेते हैं यहाँ से और इसको इस तरीके से देखिए निशान लगाते हैं, तो ये आपका देखिए इस जगह से तकरीबन सवा इंच, सवा इंच कपड़ा ये यहाँ से देखिए ये कट जाएगा। तो ये जगह जो है आपकी थाई की, ये आपकी टाइट हो जाएगी। तो ये इसका कारण होता है कि आपको इस तरीके से तीन इंच यहाँ से ले लेंगे नीचे करके इस तरीके से। उसके बाद में देखिए ये वाला निशान जो है यहाँ से, और इसको देखिए जो हमने ये वाला निशान लगाया था, ये दोनों निशानों को इस तरीके से देखिए गुलाई कर देंगे। ये देखिए ये जो निशान हमने यहाँ से लगाया है जो तीन इंच का, ये ये जो आसन आसन का जो निशान लगाते हैं ये वाला, इससे तीन इंच नीचे करके लगाया और इसकी जो गुलाई कर ली है हमने, तो इससे ये एक चीज़ का यही हो जाता है जो मैंने आपको दिखाया था कि अगर हम इसको यहाँ से ले लेते हैं तो ये आपका इतना यहाँ से ये टाइट हो जाएगा। अगर आपको यहाँ से लगता है कि थोड़ा सा ये और हल्का सा, क्योंकि ये जगह जो होती है बिल्कुल थाई के पास में जो होती है, इस जगह पे यहाँ पे थोड़ा सा हैवी होता है, तो इस तरीके से ये आपकी गुलाई यहाँ पे आएगी। उसके बाद में जो ये चार इंच नीचे से जो चलता है यहाँ से और ये घुटने तक आके, और बाकी आपकी ये बिल्कुल एकदम यहाँ से बिल्कुल पेंसिल एकदम यहाँ से लेके और यहाँ तक आपकी बिल्कुल pant एकदम बिल्कुल फिटिंग में आएगी। हल्की सी यहाँ पे लूज रहेगी जो हल्की सी हमने ये गुलाई दी है यहाँ पे। अगर आपको यहाँ से भी बिल्कुल फिटिंग में ही चाहिए, क्योंकि देखिए अगर यहाँ से आप बिल्कुल फिटिंग में बना लेंगे तो आप उठने बैठने में आपको बहुत दिक्कत होगी, तो इसलिए क्योंकि इसका इस्तेमाल करें। और अब ये देखिए जो हमने ये वाला निशान लगाया है तो इसकी तीस इंच कमर है, तो देखिए तीस इंच कमर है तो ये साढ़े सात इंच ये कमर का निशान हो गया, और टोटल दो इंच इस तरीके से सवा दो इंच लगा लेते हैं। फिर आधा इंच इधर मार्जिन हो गया और आधा इंच इधर मार्जिन हो गया, तो बचेगा सवा इंच, तो सवा इंच की हमारी प्लेट पड़ जाएगी। अब ये देखिए प्लेट डालने के लिए देखिए हमने ये वाला जो निशान लगाया है सेंटर का, मोरी का, ये वाला निशान, और ये जो हमने लगाया है यहाँ पे इन दोनों के बीच का निशान, इसको इस तरीके से दोनों मिला देंगे। मिलाने के बाद में देखिए इस निशान को ऐसे करके और इस निशान को ऐसे करके उठा लेंगे। अब ये देखिए बिल्कुल एकदम ऐसे इसको सीधा कर देंगे। ये देखिए ऐसे करके, ये ऐसे करके देखिए। अब ये सीधा करने के बाद में देखिए सबसे अच्छा यही तरीका है। देखिए अब आप जो है इसकी प्लेट जो डालेंगे ना, चाहे आपको बिल्कुल वैसी सिलाई वाली प्लेट डालनी है जो बंद कर आ जाए, या आपको खुली डालनी है, बस इस चीज़ को आपको सेंटर से यहाँ से पकड़ना है। यहाँ से आप पकड़ेंगे और प्लेट जितनी आपको डालनी है उतनी डाल देंगे तो आपकी एकदम बिल्कुल एक सीधी आएगी। अब ये देखिए जो आसन का ये निशान है ये वाला, ये देखिए इसको इस तरीके से निशान लगाएंगे। अब ये देखिए ये निशान जो हमने लगाया है यहाँ से, देखिए यहाँ से थोड़ा सा ये क्रॉस करके आ रहा है क्योंकि ये जगह ज़्यादा आ रही है, और ये क्रॉस करके इसलिए आ रही है क्योंकि कमर और हिप में छः इंच का फ़र्क है। तो आपका जो इस तरीके से ये यहाँ पे हमने नौ इंच का ये निशान लगा लिया और डेढ़ इंच की ये लूजिंग दे दी इसमें, तो ये आपका बिल्कुल पहनने के बाद में जो हिप पे इस जगह पे जो आती है बिल्कुल एकदम परफेक्ट आएगी और बिल्कुल बेहतरीन तरीके से फिटिंग आएगी। ये देखिए इस तरीके से इसकी गुलाई कर लेंगे और इसको हल्का सा इस तरीके से देखिए पौना इंच के करीब इसको इस तरीके से डाउन कर देंगे। इसको डाउन करने के लिए सबसे अच्छा यही तरीका कि देखिए डाउन नहीं करते हैं ना तो ये जगह जो है बनाने के बाद में यहाँ पे बल पड़ जाता है, तो आप हल्का सा इसको डाउन कर देंगे तो ये चीज़ की भी आपकी शिकायत ख़त्म हो जाएगी। अब ये देखिए इसको हम कटिंग करते हैं। तो देखिए कटिंग करने के लिए इसको यहाँ से काटेंगे, देखिए ऐसे करके, ऐसे करके, और अब यहाँ से देखिए नीचे से इसकी कटिंग करेंगे ऐसे करके। ये देखिए हल्की सी यहाँ से इस तरीके से गुलाई लेंगे और इसको इस तरीके से देखिए, और यहाँ से भी देखिए इसको हल्का सा इस तरीके से देखिए गुलाई लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब एक चीज़ मैं और आपको बता दूं, अब ये देखिए ये यहाँ से थोड़ा सा कम हुआ है, यहाँ पे आके हल्का सा यहाँ से बड़ा है और यहाँ पे आके वो गया। तो ये इतना पोर्शन जो है, जो हमारा हिप का हिस्सा, यही चीज़ आती है जो हिप आती है यहाँ पे, तो हिप इसलिए यहाँ पे देखिए गुलाई देना पड़ती है। हिप की जगह जो होती है, जब आप खड़े रहेंगे स्ट्रेट तो एकदम सही रहेगा, जब आप बैठेंगे ना तो इस जगह से आपका हल्का सा थोड़ा सा एक दो इंच के करीब बढ़ जाता है। तो इस तरीके से ये गुलाई आती है तो ये बिल्कुल आपके परफेक्ट आ जाएगी। क्योंकि देखिए जो pant वाले कपड़े होते हैं वो बहुत हार्ड होते हैं, तो उसमें जो हिसाब किताब होता है वो अलग होता है, और ये कपड़े जो होते हैं ये इतना वो नहीं सह पाते हैं, तो इसलिए इस तरीके से ये गुलाई आप करेंगे। वैसे और पैंटों में भी जो कटिंग होती है उसके अंदर भी इसी तरीके से कटिंग आती है। तो ये इसीलिए जो मैंने आपको ये बताया, जो हिप का ये पोर्शन जो आ रहा है, ये सिर्फ इसीलिए होता है कि आप उठेंगे बैठेंगे तो उसमें एक डेढ़ इंच का जो है ना वो बढ़ता है, तो उस हिसाब से ये आपका पूरा ये मेकअप हो जाएगा। ये देखिए अब मैं इसको हटा देता हूँ ऐसे करके, और अब ये देखिए मैं इधर से ये चीज़ भी काट लेता हूँ। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से ये काटने के बाद में ये देखिए हमारे फ्रंट की पूरी कटिंग एकदम परफेक्ट हो गई है। और ये देखिए यहाँ तक ये इसका आपका जो हिसाब किताब है ये आ गया। और ये पेंसिल बिल्कुल एकदम फिटिंग में जैसी आपको चाहिए, बिल्कुल एकदम जिनको फिटिंग की चाहिए होती है, तो आप इस तरीके से देखिए पूरी कटिंग करेंगे। अब इसका मैं बैक का कपड़ा बिछाता हूँ, उसके बाद में बैक में किस तरीके से करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए बैक का कपड़ा इस तरीके से बिछाएंगे, ये हमने आसन देखिए यहाँ पे काटा है, तो इसको ऊपर की साइड में रखेंगे, क्योंकि देखिए ऐसे लेडीज़ जो कपड़े होते हैं ना इनके अंदर शाइनिंग होती है, और शाइनिंग का ये होता है कि अगर आप इसको ऐसे करके पलट देते हैं तो आपकी बैक जो है वो दूसरे साइड की हो जाएगी और फ्रंट जो है आपकी दूसरी साइड की हो जाएगी। तो आप जब पहनेंगे तो फ्रंट अलग नज़र आएंगे और बैक आपकी अलग नज़र आएगी। तो सबसे अच्छा तरीका यही है कि इसको इसी तरीके से जैसे आपने कटिंग करी है वापस ऐसे ही खींच लें, और खींचने के बाद में देखिए इसको इस तरीके से जो हमने ये यहाँ पे कट है तो यहाँ से गुलाई जाएगी। तकरीबन दो ढाई इंच इस तरह निकाल देंगे जितना भी आपको उठाना है उस हिसाब से। देखिए इसको ऐसे करके इसको ऐसे करके रख लेंगे। और जब इसको ऐसे करके रखेंगे ना तो ये चीज़ ऐसे करके देख लें कि आपका ये बिल्कुल एकदम सीधा आना चाहिए। ऐसा ना हो कि आप इसको ऐसे करके कर दें, अगर ये ऐसे कर दिया और आपने इधर ये ऐसे निकाल दिया तो आपकी pant भाग जाएगी। इस चीज़ का खास तरीके से ध्यान रखें। वो मैं एक आध दिन आपको डिटेल में बता दूंगा कि किस किस कारण pant जो है आपकी क्रीज जो है वो भागती है, वो भी मैं आपको बता दूंगा। ये देखिए, ये इस तरीके से इसको रख लेंगे। ये हमारा बिल्कुल फ्रंट एकदम परफेक्ट रख गया है जैसे कि हमें रखना चाहिए। अब इसमें देखिए करना क्या है, हमें सबसे पहले जो निशान लगाना है ये मोरी के पास में दो इंच का निशान लगाना है इस तरीके से, और दो इंच का निशान आपको यहाँ पे लगाना है और दो इंच का निशान आपको यहाँ पे लगाना है। इस तरीके से लगाने के बाद में देखिए ये जो शेप पट्टी है इसको इस तरीके से आप लेंगे और ये लेंगे। देखिए आपने जो निशान लगाया है इस तरीके से, क्योंकि जिस शेप पट्टी का इस तरीके से खास तरीके से ध्यान रखें, क्योंकि शेप पट्टी का आपने यहाँ से ही नीचे का आसन लिया है, तो इसको ऐसा ना करें कि आप यहाँ पे भगा देंगे तो यहाँ भगाएंगे तो ये आसन का देखिए हिसाब किताब फिर ऐसे करके हो जाएगा। यहाँ से देखिए इतना गैपिंग हो जाएगी। तो आपने जो यहाँ से हमने ये कटिंग करी थी तो इसका भी ये बैक का भी निशान हम इस तरीके से लगाएंगे तो ये हमारा बिल्कुल परफेक्ट आ गया है। अब ये देखिए निशान लगाने के बाद में हम ये वाला निशान भी देखिए इस तरीके से लगा लेते हैं और ये लगाने के बाद में देखिए इसको इस तरीके से क्रॉस कर देते हैं। अब ये करने के बाद में देखिए ये वाला निशान जो है यहाँ से देखिए इसको ऐसे करके ले लेंगे। हमने इसका फ्रंट जो है वो पौना इंच के करीब इसको डाउन करा था, तो देखिए इसको हम इस तरीके से दो इंच सवा इंच के करीब हम इसको उठा देंगे और एक्स्ट्रा करके। और ये वाला जो उठाया ये वाला निशान, ये जो निशान है इस निशान पे ऐसे करके रख के इसको देखिए ऐसे करके निशान लगा देंगे। ये हमारा बिल्कुल एकदम परफेक्ट आएगा, क्योंकि बैक जो होती है ये इसलिए उठाई जाती है क्योंकि हिप की जगह पे जो होता है ना, अगर आप इसको उठाएंगे नहीं तो जब आप बैठेंगे तो pant यहाँ से खिसक जाती है। अगर आप इसको उठा के चलेंगे तो उठेंगे बैठेंगे फिर भी ये चीज़ कवर कर लेगी आपकी, ये इस कारण होता है। देखिए अब ये हो गया। अब उसके बाद में देखिए जो हिप का जो मैंने निशान बताया था आपको, जिनको फिटिंग में चाहिए बिल्कुल कि लूज नहीं चाहिए, तो लूज नहीं चाहिए तो इसी तरीके से होता है। देखिए जैसे कि हमने ये आधा इंच का इधर मार्जिन हो गया तो नौ चौक छत्तीस हो गया। उसके बाद में हमने डेढ़ इंच का ये एक्स्ट्रा ले लिया। ये वो वाला है जिसमें कि आपको pant में बिल्कुल बेल्ट लगानी है, ठीक है। अगर लास्टिक आपको डालनी है तो डेढ़ की जगह पे आपको ढाई ले लेनी है, ठीक है। इसके अंदर मैं बेल्ट लगाऊंगा तो मैं आपको इसी तरीके से बता रहा हूँ, क्योंकि इसमें पूरी ऑल ओवर बेल्ट लगानी है। अब ये देखिए तीस इंच कमर है तो आधा इंच इधर मार्जिन हो गया, तो ये आठ इंच ये कमर का हो गया। और जो हमें बैक में प्लेट डालनी है वो डालनी है हमें पौने दो इंच की, इस तरीके से। बाकी आप दो इंच की भी डाल सकते हैं, और अच्छी बात है क्योंकि जितनी इस यहाँ पे आप कवर कर लेंगे उतना आपकी हिप की जगह पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अब ये देखिए ये वाला निशान और ये वाला निशान, इन दोनों को इस तरीके से सीधा कर देंगे। सीधा करने के बाद में इसको देखिए इस तरीके से गुलाई कर देंगे। ये फिटिंग आ गई आपकी बिल्कुल जैसे कि जो आपको बिल्कुल फिटिंग में चाहिए। अब ये देखिए टोटल ये 11 इंच बैग हो गई, ये हो गया आपका साढ़े इक्कीस इंच। तो साढ़े इक्कीस इंच में दो इंच आप निकाल देंगे तो ये साढ़े उन्नीस इंच हो गया। तो ये साढ़े उन्नीस इंच का जो आपका हो गया वो उनतालीस इंच हो गया। तो इसमें आपकी हिप की जगह पे तीन इंच की लूजिंग आ जाएगी जो कि बिल्कुल फिटिंग में चाहिए। अब इसी को अगर आपको लास्टिक वाला बनाना है तो लास्टिक वाला देखिए बनाने के बाद में ये वाला तो आपने कमर का निशान लगा लिया, यहाँ पे आप तकरीबन सात इंच इस तरीके से साढ़े तीन इंच का ये निशान लगा लेंगे। और यहाँ पे जो है ये ढाई इंच का जो ये निशान लगाया है इससे ढाई से तीन इंच का यहाँ पे निशान लगा देंगे ऐसे करके। और ये देखिए इसको इस तरीके से ये निशान लगा लेंगे और ये गुलाई कर देंगे ऐसे करके। तो ये तो आपके हो गई इलास्टिक वाली और ये हो गई आपकी वैसे ही फिटिंग वाली। तो इसमें देखिए जब हम इसको बिल्कुल फिटिंग वाली जो हमारी बेल्ट ही लगेगी पूरी, तो इसके अंदर हम इतनी ही कटिंग करेंगे नहीं। ये जो होती है दो तीन इंच इसमें हमें एक्स्ट्रा काटना होता है, क्योंकि एक्स्ट्रा इसलिए काटना होता है क्योंकि कभी बाई चांस अगर कमर आपकी टाइट हो जाती है तो ये यहीं से ही लूज होगी। तो देखिए इस तरीके से ये हो गया। उसके बाद में आपको यहाँ पे दो इंच का इस तरीके से मार्जिन लेना है, जो इस तरीके से रख देना है। क्यों? क्योंकि कभी बाई चांस आपको अगर ये भविष्य में टाइट हो जाती है pant तो आप इसकी ये दो इंच का जो मार्जिन होगा आपके पास में ये पड़ा हुआ, ये आपके काम आ जाएगा इस तरीके से। तो इसके अंदर ये चीज़ें देखिए, अभी आप कटिंग कर रहे हैं तो कटिंग करते समय आपको ये है कि आपके पास में कपड़ा भी है, आपने अगर यहीं से काट दिया और उसके बाद में अगर बाई चांस ये टाइट हो गई pant तो आपको फिर कपड़ा नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से आप उसको रख सकते हैं। अब ये देखिए हम नॉर्मल इसको इस तरीके से देखिए कटिंग कर देंगे, यहाँ से देखिए काटेंगे, ये ये निकाल देते हैं इस तरीके से कपड़ा। ये देखिए इसको इस तरीके से, ये देखिए इसको इस तरीके से ऐसे करके कटिंग कर देंगे। और यहाँ से यहाँ पे देखिए अगर आपको मार्जिन नहीं रखना है तो आप इसको यहाँ से भी काट सकते हैं। मैं इसके अंदर मार्जिन रखना है इसलिए क्योंकि बाई चांस हो सकता है कि इसमें लूज टाइट की अगर शिकायत आ जाए तो हमारे पास में मार्जिन रहना चाहिए, क्योंकि देखिए फिर बाद में कपड़ा इतना नहीं मिलेगा आपको। तो मैं देखिए यहाँ से ये दो इंच मार्जिन इस तरीके से लेके चलूँगा। ये देखिए यहाँ से हल्का सा ये ज़्यादा हो गया है तो इसको मैं एक पल्ला जो अभी काटा था बैग का ये निकाल देता हूँ ऐसे करके। अब ये देखिए एक कट हम यहाँ लगा देंगे और एक ये मोरी का ऐसे लगा देंगे।
ये देखिए इस तरीके से। अब हम इसकी ये कटिंग कर लेंगे, क्योंकि देखिए ये इसलिए मैंने आपको समझाई दिया था। और इसको भी यहाँ से भी इस तरीके से उठा देंगे, क्योंकि ये जो है, अब देखिए ये कटिंग हो गई। तो मैं अब आपको समझा देता हूँ पूरा एकदम प्रॉपर तरीके से कि कैसे, किस लिए ये मैंने क्यों कटिंग करी है। ये देखिए जैसे ये चीज़ है, अब मैं आपको ये एक चीज़ बताऊँ, जो मैंने यहाँ पे ये चीज़ रखी है ये इसलिए क्योंकि जब हम यहाँ से सिलाई लगाएंगे ये बैक में हमारा यहाँ से जिप लगेगी फ्रंट पे, तो बैक में हमारा बेल्ट खुलेगा जाके, तो यहाँ से लूज टाइट का ये हमारे पास में इतना ऑप्शन रहेगा कि अगर बाई चांस हमारी तीन इंच भी अगर कमर टोटल टाइट हो जाती है तो तीन इंच तक ये हमारी ये खुल जाएगी pant की कमर। तो इस तरीके से, और ये दो इंच का मैंने इसलिए रख लिया कि कभी बाई चांस अगर यहाँ से टाइट हो जाता है, क्योंकि देखिए कमर बढ़ेगी, हो सकता है थाई भी टाइट हो जाए, तो आप इसको भी यहाँ से लूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपनी pencil Pant की कटिंग करें दोस्तों, और आप जब इस तरीके से कटिंग करेंगे तो आपकी फ़िटिंग भी बहुत अच्छी आएगी। और अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये चीज़ हमें समझ में नहीं आई है, और आप क्या सीखना चाहते हैं वो भी आप बता दें, क्योंकि अब मैं चाह रहा हूँ ये कि मैं जिस तरीके से काम सीखा था उसी तरीके से ही मैं आप लोगों को शुरू से काम सिखाऊं। तो मैं भी चाहता हूं कि ऑनलाइन क्लासेस में आपको दिखाऊं जो सिखानी है मुझे, मैं उस तरीके से पूरी ही सूट की, pant की, salwar की, सबकी कटिंग सिखाऊंगा आपको, और सिलाई भी। तो अगर आप लोग ऐसी इस तरीके से सीखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बता दें, ताकि देखिए आप लोग जो मुझे बताएंगे जब भी मैं उस चीज़ पे डिसीजन लूँगा। बाकी मैंने सोच रखा था तो वो मैंने आपको बता दिया इसलिए। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.